दोस्तों, सेल्फ अटेस्ट करने का बिल्कुल सिंपल प्रोसेस होता है। सेल्फ अटेस्ट में आपको सिर्फ अपने हस्ताक्षर करने होते हैं, यानी कि अपने साइन करने होते हैं। कोई भी जो डॉक्यूमेंट है उसमें जहाँ पर भी आपको खाली जगह दिखती है, यानी कि जो डॉक्यूमेंट है उसमें नीचे की तरफ आमतौर पर खाली जगह होती है, वहाँ पर आपको अपने साइन कर देने हैं। यानी कि जो भी आप साइन करते हैं, जो आपके डॉक्यूमेंटेड साइन है, यानी कि जो आप पेपर के टाइम करते हैं या जो स्कूल कॉलेज में करते हैं या जो आपने फॉर्म अप्लाई करते हुए साइन किए थे, वही साइन, वैसे ही साइन आपको उस डॉक्यूमेंट पर करने हैं। उसके नीचे आपको सेल्फ अटेस्टेड लिख देना है और वहाँ पर आप अपना डेट भी मेंशन कर सकते हैं जिस डेट में आपने सेल्फ अटेस्ट किया है। तो सेल्फ अटेस्ट करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, आपको सिंपल अपने हस्ताक्षर करने होते हैं, अपने साइन करने होते हैं। यानी कि आप अपना साइन वहाँ पर करते हैं, नीचे सेल्फ अटेस्ट लिख देते हैं तो वो सेल्फ अटेस्टेड हो जाता है। उस पर सेल्फ अटेस्टेड आपको ज़रूर लिखना है, साइन ज़रूर करना है और डेट भी आप डाल सकते हैं। और फोटो को अटेस्ट करते हुए ध्यान रखिएगा कि आपका जो साइन है, जो आपका सिग्नेचर है, वो आधा फोटो पर आना चाहिए और आधा प्लेन जो पीछे पेपर है उस पर आना चाहिए। आधे का मतलब ये नहीं है कि पूरा फिफ्टी फिफ्टी आए, थोड़ा सा हिस्सा फोटो पे आ जाए या थोड़ा सा हिस्सा नीचे आ जाए, यानी कि दोनों पर आना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक पर आए। तो आप थोड़ा सा फोटो पर थोड़ा सा नीचे करके साइन कर सकते हैं, कुछ हिस्सा उसका उस पर आ जाना चाहिए। और इसी तरीके से किसी डॉक्यूमेंट पर आपको सिर्फ हस्ताक्षर करने होते हैं। हस्ताक्षर आप नीचे कुछ भी लिखा हुआ है उसके ऊपर मत करिए, जो भी साइन करना है, जो भी लिखना है, डॉक्यूमेंट में जहाँ पर खाली जगह है, जहाँ प्लेन स्पेस है, वहाँ पर ही आपको करना है। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।